जय हिंद साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, अभी आपको वीडियो मिल भी चुका है कि थर्ड राउंड स्टार्ट हो चुका है। तो साथियों बात करेंगे हम लोग कि कितनी सीटें अभी हमारे लिए रिमेनिंग बची हुई है और पर्टिकुलर, अ, कितनी कितनी सेंटर में कितनी कितनी सीटें हैं, ये लिस्ट जारी हो चुकी है। तो देखिए मेरे साथ पूरा सुनिए, समझिएगा कि किस कैटेगरी में कैसे हम लोग काउंसलिंग करवाएंगे और उसके लिए आपको जो है कल वीडियो मिलेगा। ठीक है, तो ये जो वीडियो होगा कितनी सीटें रिमेनिंग बची है और आपको ऑलमोस्ट जो है किस ट्रेनिंग सेंटर को चूज़ करना पड़ेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं ये आज का वीडियो। तो मैंने यह डाउनलोड कर लिया है। ये, अ, जो है आपके ट्रेनिंग सेंटर नौ, कितने साथियों, नौ ट्रेनिंग सेंटर है। और जहाँ पर सीटों की चर्चा करें, टोटली सीटें बची हुई है 45। कितनी सीटें बची है सर? 45 सीटें अभी भी बची है साथियों। बहुत जो है ज़्यादा जो है यहाँ पर सीटें बची है। तो मैं आपको बता दूँ, ठीक है साथियों, कि कैसी सीटें बची हुई है। अगर बैतूल की बात करें तो 8 सीट बची है, सीहोर की बात करें तो 4 सीट, शिवपुरी की बात करें तो 7, धार में 2, बुरहानपुर में 4, मंडला में 5, शहडोल में 7, पन्ना में 4 और अशोकनगर में 4। तो 4, अ, यहाँ पर अलग-अलग जो है ट्रेनिंग सेंटरों में अलग-अलग सीटें बची हुई है। ठीक है, रिजर्व की जो है आपकी कितनी सीटें बची है, ये आशा वाली, तो साथियों आशा वाली सीटें you are, you are आशा, तो आशा वाली सीटें आशा कार्यकर्ता वालों को ही मिलेगी, तो अभी वो चल रहा है। ई डब्ल्यू एस आशा, ये आशा कार्यकर्ता वालों को ही सीट मिलने वाली है। ठीक है, टोटली सीटें सीटें आप बता दिए, एक तो आशा, you are Asha, E W S आशा। ठीक है, तो ये सारी जो सीटें अभी यहाँ पर मुझे दिख रही है, तो ये तो सारे आशा कार्यकर्ता वाली सीटें नज़र आ रही है। ठीक है बच्चा, तो देखिए काउंसलिंग आपको करवाना है कल से, कल ही जब खुलेगा ना साथियों पोर्टल, तो तभी हम लोग बता पाएंगे कि किस तरीके से कौन सी सीटें अभी तक रिमेनिंग बची हुई है, उस पर चर्चा करके मैं बता दूंगा। तो ये सारी सीटें हैं, आप लोग देख लीजिए एक बार, और इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम में अभी अपलोड कर रहा हूँ, वहाँ से जाकर इसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो जहाँ पर ज़्यादा जो है सीटें बची है हम उसी के अकॉर्डिंग फिर डालना पड़ेगा मुझे। ठीक है, जैसे बैतूल है, शिवपुरी है, तो आप लोग जो है जब भी काउंसलिंग करवाए, जो अपना शहर है ना बच्चा, ठीक है, अपने शहर के नज़दीक वाला ट्रेनिंग सेंटर पहले चूज़ करें, उसको जो है पहले पर डालें, ताकि अगर एनकेस ट्रेनिंग सेंटर में हो चुका है तो आप अपने शहर के नज़दीक ही रहेंगे, दूर जाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये ऑलमोस्ट है। कल आपको जो है किस तरीके से काउंसलिंग की प्रोसेस होने वाली है और कट ऑफ पर वीडियो कल आपको मिल जाएगा। ठीक है, आज नहीं, मैं कल ही पूरा एनालिसिस करके आपको प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए मिलते हैं अब नए वीडियो में, कल ही आपको सारी अपडेट मिलेगी। तो इसे शेयर करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।